दिवाली की साफ़ सफ़ाई तो जैसे जान ही निकाल देती है, शरीर बिल्कुल निचुड़ जाता है। तो ये मेरा ही नहीं, सभी महिलाओं का कुछ ऐसा ही हाल होता है। इतने सारे काम करने के बाद हमें रेसिपी भी बनानी पड़ती है। तो पहले तो मैंने साफ़ सफ़ाई की और दो दिन फिर बीमार हो गई तो मेरे वीडियोज़ नहीं आ पाए। फाइनली किसी तरह से काम कंप्लीट हुआ तो अब आती हूँ, कुछ बना लेती हूँ। बिल्डिंग में बनने लगा है और खुशबू उड़कर आने लगी है। तो आइए देखते हैं मैं क्या बना सकती हूँ। मेरा चेहरा पूरा डाउन है, थकान अभी भी काफ़ी है और जो भी मैं सामान लेकर आई थी उसको यूज़ करने का टाइम भी नहीं मिला। तो देखिए मैं फटाफट आज आपको namkin बना करके दिखा रही हूँ और इतनी बढ़िया टेस्टी namkin आपको बना करके दिखाऊँगी कि आपको इसके साथ किसी भी मसाले को डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो जैसे हम नॉर्मली धनिया की चटनी बनाते हैं, इस तरह से हम धनिया, मिर्च और पुदीने की जैसे चटनी बनाते हैं वैसे ही बनाएँगे। तो सबसे पहले हम पुदीने की पत्तियों को, धनिया की पत्तियों को तोड़ लेते हैं। तो काफ़ी पत्तियाँ पीली हो गई हैं, मैं जल्दी जल्दी इनको साफ़ कर रही हूँ। तीन दिन हो गए हैं, मुझे खोलने का ही मौका नहीं मिला। तो अब मैं फटाफट आपको रेसिपी बना करके दिखाती हूँ। तो यहाँ पर मैंने आधी गड्डी पुदीना ली हुई है और एक छोटी गड्डी ली हुई है धनिया की। और छः से सात हमने हरी मिर्चें ले ली हैं, ये तीखी वाली मिर्चें हैं। इनको हम बहुत अच्छे से धोएँगे। तो दो बार हमको धोना है, एक बार में पूरी डस्ट नहीं निकलती है। अच्छे से रगड़ रगड़ कर धोएँगे और इसको अभी हम निकाल लेते हैं और अब हम दूसरी बार फिर से धोएँगे। तो अब हम दूसरे पानी में भी डाल देते हैं, थोड़ा सा और पानी डालते हैं और धनिया पुदीना को और मिर्च को बहुत अच्छे से धो लेते हैं। अब धनिया पुदीना बहुत अच्छी तरह से साफ़ हो गया है। तो हम इसमें डालते हैं अदरक, ये डेढ़ इंच अदरक है, इसको अच्छी तरह से हमने धो लिया है, साफ़ कर लिया है और एक चम्मच हम जीरा डाल देते हैं और इन सभी चीज़ों को हम डालते हैं जार में। तो जैसे चटनी पीसते हैं इसी तरह से हमें पीसना है, थोड़ा सा पानी डालेंगे और अब हम बिल्कुल फाइन पेस्ट बना करके तैयार करते हैं। तो ये देखिए मैंने चटनी पीस ली है और आप देख सकते हैं इस चटनी में बिल्कुल भी रेशे नहीं हैं। तो अब हम क्या करेंगे, इस चटनी को एक बाउल में छान कर निकाल लेते हैं। तो इसीलिए हमने थोड़ा सा पानी डाला था जिससे कि हम आराम से छान सकें। तो इस तरह से चम्मच से हिलाते हुए आप छान लीजिए, फटाक से निकल जाएगा। और ये जो ऊपर का हार्ड पल्प बचेगा इसको बिल्कुल भी फेंकना नहीं है, इसको आप सब्जी में यूज़ कर सकते हैं। तो मैं धनिया आलू की सब्जी बनाऊंगी, उसमें मैं इस पल्प को डालूंगी। थोड़ा सा मैं पानी डाल देती हूँ और जार में जो कुछ चटनी है इसको निकाल लेती हूँ।
तो ये देखिए सारा पानी हमने अलग कर लिया है और ये जो अब धनिया पुदीने का पल्प बचा है, इसको हमें फेंकना नहीं है। इसको हम सब्ज़ी के मसाले में यूज़ करेंगे तो बहुत ही टेस्टी सब्ज़ी बनेगी। तो इसलिए मैं इसको भी रख लेती हूँ। तो अब मैं इसी पानी में बेसन डालूँगी। ये जो चटनी का पानी है, ये बहुत ही टेस्टी है। इसमें हमें अलग से कोई मसाले डालने की ज़रूरत नहीं है। इसमें हम बेसन डालेंगे और बेसन को हिलाते जाएँगे। तो जितना बेसन समा जाएगा, उतना हम डालेंगे। एक कटोरी हमने बेसन डाला है और ये दूसरी कटोरी मैंने छोटी ली हुई है, इसको भी डाल दिया। अच्छी तरह से मिलाते हुए एक थोड़ा सा हार्ड डो बनाकर हम तैयार कर लेंगे। तो ये देखिए, दो कटोरी बेसन पूरी तरह से चटनी में समा गया है। तो अब हम इसमें डालते हैं नमक। तो अब हमें नमक का सही अंदाज हो जाएगा। तो बेसन के हिसाब से हमें नमक डाल देना है। तो अब हम डालेंगे बिल्कुल थोड़ा सा तेल। तो यहाँ पर हमने बिल्कुल एक टेबल स्पून जितना तेल डाला है, ज़्यादा नहीं डाला है, और बहुत अच्छे से फिर से मिला लेंगे। तो आप बेसन की कंसिस्टेंसी देख सकते हैं। ये जो हम रोटी का डो बनाते हैं, ये उससे थोड़ा सा ढीला है, लेकिन बिल्कुल रनिंग नहीं है। तो इसी तरह की हमें कंसिस्टेंसी चाहिए। तो हाथों से बहुत अच्छे से मिला लें और तैयार कर लें। तो अब हमें हाथों में थोड़ा सा लगा लेना है तेल और छोटे छोटे पेड़े जैसे बना करके तैयार कर लेने हैं। तो जैसे हम आटे की लोई बनाते हैं, इस तरह से हमने एक एक लोई ले ली और उसको रोल की तरह बना बना करके तैयार कर लिया। तो फटाफट सारे डो के रोल बनकर तैयार हो गए हैं। अब हम यहाँ पर पेंच ले रहे हैं और ये हमने थोड़े से मोटे साइज़ वाले छेद वाला तवा लिया हुआ है। सभी को हम बहुत अच्छे से पहले ऑयल से ग्रीस कर लेंगे, जिससे कि डो चिपके ना। आप चाहें तो इसमें जो चपटी वाली पत्ती होती है, आप उसको भी लगा सकते हैं या इससे भी ज़्यादा बारीक वाले तवे को लगा सकते हैं। तो अब हम कढ़ाई चढ़ा देते हैं और फटाफट तेल डालते हैं। और जब तक तेल गर्म हो रहा है, तब तक हम इस तवे को अच्छे से बैठा लेते हैं और बहुत अच्छे से चूड़ियों को चढ़ा लेते हैं। तो इस तरह से हमने थोड़ा सा तेल लगाया था तो ये बड़े आसानी से चढ़ गया, नहीं तो कभी कभी अटक भी जाता है। तो ये हमने इसीलिए डो के छोटे छोटे पेड़े से बनाकर रख लिए थे कि बाद में हमें अपने हाथों को गंदा नहीं करना पड़ेगा। तो जितने अब मशीन के अंदर जाएँगे, उतने हम डालते जाएँगे। तो ये छोटे छोटे हैं तो दो चले जाएँगे। इस तरह से हमने बेसन को डाल दिया और अब हम इसको पुश करते हुए सेव को तलेंगे। चेक करने के लिए पहले छोटा सा टुकड़ा हमने बेसन का डाल दिया है। ये देखिए आराम से ऊपर आ रहा है, यानी कि तेल हमको इतना ही गर्म चाहिए, बहुत ज़्यादा हाई गर्म नहीं चाहिए। तो इसको मीडियम में ही हमें फ्राई करना है। तो चलिए अब हम सेव बनाना शुरू करते हैं।
तो अब हम मशीन को ऊपर लेके जाएँगे और घुमाते हुए, प्रेस करते हुए घुमाएँगे, जिससे कि सारे सेव बहुत अच्छे से बन करके तैयार हों। तो ये देखिए, बिल्कुल आसानी से निकल गए, ज़रा भी हमको मेहनत नहीं करनी पड़ी। अगर डो हमारा हार्ड हो जाता तो हमें बहुत ज़्यादा ज़ोर से प्रेस करना पड़ता, लेकिन आसानी से सारे सेव निकल आए। इसको अभी नहीं छेड़ेंगे, जब ये थोड़ा सा हार्ड हो जाएगा, छत्ता ऊपर आ जाएगा, तब हम इसको धीरे से हिलाएँगे, हिलाते हुए उलट कर पलट कर दोनों तरफ़ से पका लेंगे। तो एक बार तो हमने पलट दिया है, लेकिन हमें दो तीन बार पलटना है। उलटते पलटते हमें क्रिस्पी होने तक सेव को पकाना है। तो ये देखिए, टोटल चार से पाँच मिनट लगे हैं और सेव बन करके रेडी हो गए हैं। तो बस इसी तरह से हमें बार बार मशीन में डो को डालना है और ऐसे घुमाते हुए आराम से पुश करना है। तो सारे सेव बन करके आराम से गिर जाएँगे और जब तक ये हार्ड ना हो तब तक इन्हें छेड़ना नहीं है। उसके बाद धीमे से घुमाते हुए हमें पलट देना है और जब तक पूरी तरह से क्रिस्पी नहीं हो जाते तब तक इन्हें उलटते पलटते हुए मीडियम टू लो फ्लेम पर ही पकाना है, हाई फ्लेम पर नहीं पकाना है। तो ये देखिए कितना बढ़िया छत्ता बनकर तैयार है, बहुत जल्दी बन जाता है। और मैं अब आपको दिखाती हूँ कि सिर्फ़ दो कटोरी बेसन में मैंने कितने सारे सेव बना करके तैयार कर लिए हैं। तो इतने सारे सेव हमने सिर्फ़ दो कटोरी बेसन से बनाए हैं। थाली आप देख सकते हैं कितनी भरी हुई है और मुझे ये टोटल काम करने में आधा घंटे का समय लगा है। आप देख सकते हैं इनका फ्लेवर इतने गजब का है कि अलग से कोई भी मसाला डालने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ आप चटनी पीसिए और सेव बना डालिए। तो ये पुदीना फ्लेवर के पानी पूरी स्टाइल के सेव, और आप आवाज़ सुन सकते हैं कितने अच्छे क्रिस्पी कुरकुरे सेव बनकर के तैयार हुए हैं। चाय का ये गजब का नाश्ता है। केवल दो कटोरी बेसन, आधा घंटे का समय और इतने गजब के तीखे चटपटे सेव बनकर के तैयार हो गए। इनकी सेल्फ लाइफ दो महीने है। तो फ्रेंड आप भी सिर्फ आधे घंटे में कुरकुरे सेव को बना डालिए और दो महीने तक एंजॉय कीजिए। आप आवाज़ सुन सकते हैं कितने कुरकुरे बने हैं और बहुत ही टेस्टी हैं। तो फ्रेंड आपको मेरी आज की ये रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट में लिखकर ज़रूर बताइए। मिलती हूँ अगली रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।